अस्सलाम वालेकुम। लास्ट टाइम जो मेरी वीडियो थी उसमें मैंने टोटल Marking Scheme की बात की थी पेपर 9686 उर्दू की, कि वो कितनी अहमियत रखता है। आज हम बात करेंगे कि 9686 में जो कंपोनेंट नंबर थ्री है एसे राइटिंग, उसमें Marking Scheme कितनी अहमियत रखती है और वो कैसे हमें अटेम्प्ट करना है। चले आके देखते हैं। सबसे पहले जो हमारा कंपोनेंट नंबर थ्री है यानी Paper 3 है, उसमें हमारा जो एसे राइटिंग का पेपर है, जिसे हम उर्दू में मजमून नवीसी कहते हैं, वो कितने मार्क्स का है? वो है 40 मार्क्स का, 40 नंबर का पेपर है। ठीक है, अब अगर हम ऊपर आए कि एग्जामिनर हमें Marking Scheme क्या दे रहा है, अगर हम बहुत गौर से देखें तो कंटेंट यानी मवाद के वो हमें दे रहा है 16 नंबर। इसको और डिटेल में ले जाती हूँ, सो उम्मीद करती हूँ आपको नजर आ रहा है सही से। और Language जो है वो जबान, वो जबान के हमें दे रहा है 24 नंबर। ठीक है, तो अगर हम आ जाते हैं तो यहाँ अगर हम देखें तो वो क्या डिमांड कर रहा है, वो किस बच्चे को 16 नंबर देगा। वो मवाद में उस बच्चे को 16 नंबर देगा जो डिटेल में आंसर लिखेगा। ठीक है, क्लियर और रेलेवेंट पॉइंट्स होंगे, कोहेरेंट होगा यानी प्रॉपरली अरेंज्ड होंगे। ठीक है, ऐसा नहीं है कि मैं बात कर रही हूँ माहौलियाती आलूदगी की और मैं पहले बात करूँ ज़मीनी आलूदगी की, फिर मैं बात करूँ माहौलियाती आलूदगी क्या है। ठीक है, तो जो बात वो कर रहा है वो प्रॉपरली अरेंज्ड है। ठीक है, उसकी जो थॉट्स हैं वो कोहेरेंट हैं, अरेंज्ड हैं। अच्छा, फिर अगर हम बात करते हैं वो उस बच्चे को ग्यारह, अच्छा ये बैंड्स की बात होती है, हमेशा Marking Scheme में बैंड्स के तौर पे मार्क्स दिए जाते हैं। अगर आपने ओ लेवल्स का पेपर दिया हो तो उससे आपको अंदाजा होगा। 11 से 13 मार्क्स के जो ये बैंड है यानी गुड का, वो उसमें देता है कि आपकी नॉलेज सही है, आपने रेलेवेंट लिखा है, some ability to develop an argument and conclusion, so you are suppose to give proper structured होना चाहिए यानी प्रॉपरली अरेंज्ड होना चाहिए। पहला पैराग्राफ होगा इंट्रोडक्शन का, इब्तिदा का, फिर तफसील होगी, उसमें आपने आर्ग्यूमेंट दिया, प्रॉपर रीजनिंग दी, फिर आप आएँगे एंडिंग में कि आपका तज्जिया और आपकी थॉट क्या है, आप क्या सोच रहे हैं इसमें। ठीक है, अब जो बच्चा 7 से 10 मार्क के उसमें जाएगा बैंड में, तो उसको क्या है, उसका, उसके पास कुछ नॉलेज है, उसकी जो बात है वो थोड़ी बहुत रेलेवेंट है, ज्यादा नहीं है। Not limited capacity to argue means कि वो पॉइंट तो दे रहा है मगर उसका पॉइंट क्लियर नहीं है, कंप्लीट नहीं है। ठीक है, अब क्या है, थोड़ी बहुत आर्ग्यूमेंट की है। अगर हम बात करते हैं इसमें चले जाते हैं बहुत कम बैंड की, ये बहुत कम बच्चे लेते हैं जिनकी बिल्कुल ही उर्दू अच्छी नहीं होती है, जिनके पास बिल्कुल भी पॉइंट्स नहीं होते। ठीक है, little attempt sorry and major misunderstanding, यानी क्वेश्चन समझने की उसने बात ही नहीं करी। अगर हम बात करें, अगर मैंने पहले ही बोला जबान की अगर हम बात करें तो जबान पर अगर मैं आ जाऊं तो यहाँ देखें कि बच्चा कॉन्फिडेंट ऑफ कॉन्फ्लिक्ट कॉम्प्लेक्स सेंटेंस आगे मैं आपको बताऊँगी कि कॉम्प्लेक्स सेंटेंस कौन से होते हैं और किस तरह से बनाए जाते हैं। थोड़ी देर का इंतज़ार करते हैं। एक्यूरेट यानी आपकी उर्दू की गलती कम है vocabulary का इस्तेमाल और सेंस ऑफ़ ईडियम मुहावरात का इस्तेमाल, ठीक है? जनरल अब अगर जो बच्चा इस बैंड में आता है 16 से 20 के तो वो क्या करता है? उसका ग्रा, उसकी grammar अच्छी है थोड़ी बहुत गलतियों की गुंजाइश है अच्छा पढ़ पढ़ा जा सकता है और थोड़ी बहुत vocabulary का इस्तेमाल किया है। जिस बच्चे को 10 से 15 की बैंड में मिलता है वो इसलिए कि जो सिंपल लिख रहा है थोड़ी बहुत उसकी जुमलों में तरतीब की कमी है एक्यूरेसी की कमी है और ईडियम्स कोशिश की है मगर वो इनअप्रोप्रिएट है लिखे तो है लेकिन वो उस जगह के लिए मुनासिब नहीं है। अच्छा अब इन सब बातों को लेकर हम तफसील से अगर हम बात करें तो अगर हम मवाद की बात करते हैं अगर मैं शुरू में ही आ जाऊँ और मैं बोलूं कि मवाद की अगर मुझसे बात करा लें आप तो मवाद के हमें दे रहा है वो सोलह नंबर ठीक है? सिक्सटीन marks तो फिर हम मवाद को कैसे डिस्ट्रीब्यूट करें? असल चीजें बच्चे कहते हैं मिस सोलह नंबर हम लें कैसे? हम डिस्ट्रीब्यूट कैसे करें? तो भाई सोलह नंबर डिस्ट्रीब्यूट ऐसे किए जाते हैं कि आपके आगाज के यानी इब्तिदा के आपने सवाल समझाया कि टॉपिक क्या है। असल आपने टॉपिक का मेज, मेजर बता दिया। अगर फॉर एग्जांपल मैं माहौलियाती आलूदगी की बात करती हूँ तो आपने बताया माहौल क्या है। फिर आपने बताया माहौलियाती आलूदगी कैसे होती है वो क्या है उसकी वजूहात क्या है। एक आध आपने अपने ऐसे की डिटेल के अलावा आपने हल्का सा इंट्रोडक्शन दे दिया। तो इसके आपको तीन नंबर आप ले सकते हैं आराम से ठीक है? फिर हम आते हैं तफसील की बात करते हैं। ठीक है? तफसील में आपने अपनी वजूहात भी लिखनी है आपने डिटेल में बताना है कि सवाल क्या। अब माहौलियाती आलूदगी पे भी बहुत सारे सवाल आते हैं। अगर आपसे फॉर एग्जांपल ये कह दिया जाए कि तरक्की याफ्ता मुल्क माहौलियाती आलूदगी से बच नहीं सकते तो फिर उनके लिए अलग सा होगा वो बताएँगे कि उनकी वजूहात क्या है। फिर अगर मैं बात करती हूँ कि माहौलियाती आलूदगी से बचा कैसे बचा जा सकता है उसका अलग है सवाल। अगर हमसे सवाल किया जाता है कि जो तरक्की पजीर ममालिक है वो कैसे करते हैं या अगर हम कहें कि माहौलियाती आलूदगी का कुर्रा अर्ज़ पे क्या असर पड़ता है तो इन सब की कुछ ना कुछ relevance तो होती है मगर इन सब सवालों के लिए बच्चे को थोड़ी बहुत तब्दीली लानी पड़ती है ठीक है? अगर आप मेरी वीडियोस देखेंगे तो आगे आपको अंदाजा होगा कि हर ऐसे के हिसाब से अलग अलग मवाजना किया जा सकता है। इसके जो है वो दस नंबर पूरे हैं अगर बच्चा प्रॉपरली कंप्लीट सेंटेंस बना रहा है, ठीक है, अपनी बात के दलील के साथ, एक आर्ग्यूमेंट के साथ दे रहा है, ठीक है। फिर आता है इख्तितामिया। अब इख्तितामिया क्या होता है भाई? इख्तितामिया में आपकी राय होती है या आपकी तजवीज़ होती है। यानी आपने अगर बताया माहौलियाती आलूदगी की अगर आप बात कर रहे हैं फॉर एग्जाम्पल, तो आप कैसे बात कर रहे हैं? आप ये कह रहे हैं कि माहौलियाती आलूदगी पे आपकी क्या राय है, इसे कैसे बचा सकता है, इस पर अमल दरामद कैसे हो सकता है, या आपकी राय क्या है कि हाँ तरक्की याफ्ता ममालिक नहीं बच सकते, इन केस अगर इस तरह का टॉपिक है तो ठीक है। तो इसके भी आपके तेरह नंबर हो गए। इस हिसाब से आप एक बच्चा सोलह नंबर कैसे हासिल कर सकता है, यानी अगर मैं ये कहूं तो वो इस बैंड में कैसे आ सकता है। वो एक रेलेवेंट आंसर लिख रहा है, वेल कंस्ट्रक्टेड है, प्रॉपरली अरेंज्ड उसके पैराग्राफ्स हैं। अगर हम बात करें तो इस वक्त मैंने आपसे तीन पैराग्राफ की बात की। ये वाला जो तफसील वाला है इसको आप दो पैराग्राफ में तोड़ सकते हैं, यानी रेलेवेंटली आप पांच पैराग्राफ या चार पैराग्राफ में लिख सकते हैं। अगर हम चलते हैं यहाँ पर हमारे पास जो दूसरा हिस्सा है हमारा Marking Scheme का, उसे हम कहते हैं ज़बान, या अगर हम कहें Language, ठीक है। तो जनाब Language में क्या-क्या चीजें आती हैं, हमारे पास चौबीस नंबर हैं, उसको हम कैसे डिवाइड करेगा एग्जामिनर। ऊपर देखा जाए तो जो उसने मेन बातें करी हैं, अगर एक बच्चा जो इक्कीस से चौबीस बैंड में आना चाहता है, यानी हाईएस्ट बैंड में आना चाहता है, तो उसके पास क्या-क्या शामिल होना चाहिए। चले देखते हैं। पहला पॉइंट ऊपर दिया है हमें कॉम्प्लेक्स सेंटेंस। अब Urdu में कॉम्प्लेक्स सेंटेंस किससे कहते हैं? जिसके अंदर हमारे पास राब्ते वाले अल्फाज, राब्ते वाले अल्फाज अगर हम अंग्रेजी में देखें तो उन्हें कहते हैं कनेक्टिव्स। उन्हें क्या कहते हैं हम? कनेक्टिव्स का इस्तेमाल। अब बच्चे पूछेंगे मिस Urdu में कनेक्टिव्स क्या होते हैं? मैं कहती हूँ अलावा अजीम, मजीद ये के, फिर और कौन से बताइए आप लोग, जैसा के, हालांकि, ठीक है, इन सब का इस्तेमाल। फिर अगर हम देखें तो हमारे पास एक पॉइंट हमारे पास एग्जामिनर दे रहा है कि बच्चे के इसमें कॉम्प्लेक्स सेंटेंस, फिर वो कह रहा है कि हमारी vocabulary, वो हमसे बात करता है नंबर दो vocabulary पर। अब vocabulary में क्या शामिल है, यानी हमारे पास vocabulary से मुराद क्या है, जखीरा अल्फाज। अब जखीरा अल्फाज को अगर हम तोड़ दें तो उसमें क्या-क्या चीजें शामिल होती हैं, मुहावरात, मुरक्कब अल्फाज, ज़रबुल अमसाल, ये सब चीजों का होना जरूरी है। ये ना हो तो इनमें से किसी एक का इस्तेमाल कुछ शेर बच्चा डाल सकता है जिसका इस्तेमाल होना बहुत जरूरी है अगर बच्चे को हाईएस्ट बैंड में आना है। फिर अगर हम देखें एक पॉइंट और है, इसमें अगर हम इसको हम मार्क करें generally access and mediums confident use, अगर हम बात करें grammar, grasp ऑफ grammar, उससे क्या मुराद है? अब उससे मुराद ये कि यानी आपकी जुमलों की तरतीब अच्छी है, आपने जुमले सही से बनाए हुए हैं, वाहिद जमा मुज़क्कर मुअन्नस मुतरादिफ का इस्तेमाल किया है, रेपिटेशन ऑफ वर्ड्स नहीं है। You need to have vocabulary ताकि आपकी रेपिटेशन ऑफ वर्ड्स ना हो। ओके, आई होप ये बात क्लियर हो गई कि Marking Scheme से यहाँ क्या मुराद है, हमारे पास मवाद में क्या-क्या चीजें शामिल हैं, हमारे पास Language में, जबान में क्या-क्या चीजें शामिल हैं। मैं इसी तरह से अपने बच्चों को पढ़ाती हूँ और हर टॉपिक के लिहाज से हम इस Marking Scheme को सामने रखते हैं और इसी हिसाब से हम अपने Essay लिखते हैं। अगली जो मेरी वीडियो उसका इंतजार कीजिएगा, उसमें मैं आपको कॉम्प्रिहेंशन की Marking Scheme के बारे में समझाऊंगी। Thank you, do follow my page.